Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज हम बनाएंगे aloo palak ki sukhi wali sabzi. ये बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलिए और मेरे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Aloo palak ki sabzi बनाने के लिए हमें आलू की ज़रूरत होगी, palak की, जो कि मैंने कट कर लिया है, चॉप्ड कर लिया है और मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है और जो आलू है उनको भी स्लाइस कट कर लिया है। एक वेसल में मैंने टू टीस्पून मस्टर्ड ऑयल डाला है। उसमें मैंने वन स्लाइस अनियन जो है वो कट करके डाल दी है। अब हमें इसको गोल्डन पिंक होने तक अच्छे से इसको प्याज को तल लेना है। कम से कम पाँच से छः मिनट लगे मुझे प्याज को तलने में। जब तक हमारी जो प्याज है वो गोल्डन फ्राई नहीं हो जाती, इसको हमें अच्छे से तलना है। बहुत ही सिंपल और इजी रेसिपी है ये, दस से पंद्रह मिनट में बन के रेडी हो जाती है। जब भी आप बिज़ी हो या अपने शेड्यूल से तो आप ज़रूर इस रेसिपी को बनाइए। ये बहुत ही हेल्दी डिश भी है क्योंकि इसमें ग्रीन वेजिटेबल डली हुई है। ये हमारी ऑनियन से वो गोल्डन फ्राई हो चुकी है। अब हम इसमें जो हमने पटेटो जो है उनको हमने पील करके कट कर लिया था स्लाइस का, वो हम इसमें ऐड करेंगे। और मैंने उसको अच्छे से वॉश भी कर लिया था टू थ्री टाइम्स। ये मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब मैं इसको अच्छे से प्याज के साथ थोड़ी देर फ्राई करूँगी पटेटोज़ को, कम से कम पाँच से छः मिनट। हमें लो मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पटेटोज़ को फ्राई करना है जब तक हमारे ये पटेटो पटेटोज़ है वो अच्छे से फ्राई नहीं हो जाते। हमें इसको ढक के नहीं पकाना है। जब हम palak डाल लेंगे उसके बाद हम इसको ढक के पकाएंगे। ऐसे ही आलू टमाटर की सब्ज़ी बनती है, वो भी इसमें टमाटर डल जाएंगे तो वो आलू टमाटर की सब्ज़ी हो जाएगी। लेकिन हम palak ki sabzi बना रहे हैं तो हमें इसको थोड़ी देर अच्छे से फ्राई करके इसमें palak ऐड करना है। Palak बहुत ही हेल्दी होती है और ग्रीन वेजिटेबल तो हेल्दी होती हैं सारी, और ये लीफी वेजिटेबल भी बहुत हेल्दी होती हैं। Palak जो सर्दियों के मौसम में बहुत अच्छी palak आती है, तो आप सर्दियों के मौसम में ज़्यादा से ज़्यादा palak खाइए, इससे आपकी हेल्थ में बहुत इफ़ेक्ट पड़ेगा और आपकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। सो आप लोग ज़रूर ट्राई करिए ये aloo palak की रेसिपी। अब जो हमने palak जो है हमने अच्छे से वॉश कर लिया था और इसको कट कर लिया था, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। देखिए मैंने बहुत सारी palak ऐड करी है। Palak बहुत सारी होती है लेकिन जब ये बन जाती है तो ये थोड़ी सी हो जाती है। तो मैंने कम से कम हाफ़ के जी palak ली थी, जिसको मैंने अच्छे से वॉश करके कट करके मैंने इसमें ऐड कर दिया था।
और इसमें मैंने टू ग्रीन चिलीज़ भी कट करके ऐड करी थी। अगर आपको ज़्यादा तीखा खाना पसंद है तो आप और ग्रीन चिली ऐड कर सकते हैं। मैंने सिर्फ इसमें टू ही ऐड करी थी। palak डालने के बाद हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जो हमारी palak है वो सॉफ्ट हो जाए। फिर आखिरी में हमें उसको खूब अच्छे तरीके से भूनना है, जो palak है और आलू अच्छे से मिल जाए और वो अच्छे से भुनाई होगी। फिर उसके बाद ही हम इसमें नमक डालेंगे। हमें इसमें वाटर ऐड नहीं करना है क्योंकि palak भी अपना पानी छोड़ता है, तो इसलिए हमें बिना वाटर ऐड किए हमें इस सब्ज़ी को पकाना है। ये देखिए palak जो है वो आलू में अच्छे से मिक्स हो गई है। अब हम इसमें सॉल्ट ऐड करेंगे। वन टीस्पून मैंने सॉल्ट ऐड कर दिया है। सॉल्ट ऐड करने के बाद हमें इसको अच्छे से मिक्स करना है। सॉल्ट ऐड करने के बाद हमने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। ये हमारी आलू और palak ki sabzi है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। आप इसको रोटी के साथ खा सकते हैं या दाल चावल के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। ये बहुत ही इजी और सिंपल रेसिपी है। आप सब भी अपने घर में ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.